हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, जायफल क्या है? आसान शब्दों में कहे तो जायफल एक बीज है जो जीनस मिरिस्टिका मसाले का ग्राउंड स्पाइस है। इसको बीज के रूप में पाया जाता है, लेकिन इसको ग्राउंड रूप में बेचा जाता है। इसकी मीठी खुशबू होने के कारण इससे कई डिश बनाई जाती है। यह मलेशिया, कैरेबियन और दक्षिण भारत में पाया जाता है। इस मसाले का पेड़ सिर्फ ऐसा पेड़ है जो दो मसाले एक साथ उगाता है। दूसरा मसाला मेस होता है। यह जायफल के ऊपर वाली परत को पीस करके बनाया जाता है। मेस और जायफल दोनों का स्वाद अलग होता है। मेस के फ्लेवर को इलायची और काली मिर्च के मिश्रण का फ्लेवर कहते हैं। तो दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम जायफल के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप ये चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकॉन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं जायफल के फ़ायदों के साथ। दोस्तों, जायफल में कई सारे ताकतवर कंपाउंड पाए जाते हैं जो कई बीमारी से लड़ने में हमारी मदद करते हैं और स्वस्थ रहने में भी मदद करते हैं। इससे, इसमें विटामिन, ऑर्गेनिक कंपाउंड और मिनरल्स पाए जाते हैं। इसमें dietary fibre, manganese, vitamin B six, thiamine, folate, magnesium और कॉपर पाया जाता है। दोस्तों, जायफल और मायाफल के बराबर बराबर चूर्ण को धीमी आग पर भून ले। इसमें बारह भाग मिश्री मिला ले। इसे एक से दो ग्राम की मात्रा में प्रतिदिन सुबह दूध के साथ बच्चों को सेवन कराए। इससे बच्चों के बल की वृद्धि होती है। बच्चों के रोगों को ठीक करने के लिए बहुत ही उपयोगी है। नंबर टू, स्तनपान बंद करने के लिए जायफल का प्रयोग। जी हाँ दोस्तों, ऐसा प्रायः देखा जाता है कि माताएँ जब छोटे बच्चे को दूध पीना छुड़ाना चाहती है तो बच्चे आसानी से दूध नहीं छोड़ते हैं। ऐसी स्थिति में जायफल आपके काम आ सकता है। बच्चों को दूध पीना छुड़ाने के लिए जायफल का प्रयोग करना चाहिए, यह लाभ देता है। उपयोग के बारे में किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से जरूर पूछ ले। नंबर थ्री, सेक्सुअल पावर को बढ़ाने में जायफल के फायदे। दोस्तों, कई लोगों को सेक्सुअल पावर की कमी होने की शिकायत रहती है। ऐसे लोग पुरुषत्व को बढ़ाने के लिए जायफल का इस्तेमाल कर सकते हैं। जायफल अकरकरा, जायफल जावित्री, इलायची, कस्तूरी और केसर को दूध में पका ले। इस दूध में मिश्री मिलाकर पिए, इससे पौरुष शक्ति की वृद्धि होती है। नंबर फोर, मुंह के छाले की समस्याओं में जायफल का उपयोग। दोस्तों, मुंह के छाले को ठीक करने के लिए ताजे जायफल के रस को पानी में मिलाकर कुल्ला करें, इससे मुंह के छाले ठीक हो जाते हैं। नंबर सिक्स, नंबर सिक्स, चेहरे के दाग धब्बों में जायफल के फायदे।
दोस्तों, जायफल को पीस कर शहद मिला ले, इसे चेहरे पर लगा लेने से चेहरे के दाग और धब्बे मिट जाते हैं। जावित्री और जायफल के बारीक चूर्ण को पानी में घोलकर लेप करने से चेहरे की झुर्रियाँ मिट जाती है। नंबर सेवन, हाथ पैर की त्वचा फटने में जायफल के फायदे। दोस्तों, प्रायः सर्दी के मौसम में हाथ और पैरों की त्वचा फट जाती है। इसमें जायफल को जल में घिसकर पैरों में लेप करने से यह झुर्रियाँ ठीक हो जाती है। नंबर एट, त्वचा के रोग में जायफल से लाभ। दोस्तों, जायफल के तेल की मालिश करने से त्वचा संबंधित रोग दूर होता है। आप बेहतर परिणाम के लिए किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक से जायफल के उपयोग की जानकारी ले सकते हैं। नंबर नाइन, मुंह से बदबू आने पर जायफल से लाभ। दोस्तों, बराबर बराबर भाग में कूट, कमल, जावित्री और जायफल के चूर्ण ले, इसकी 500 मिलीग्राम की गोली बनाकर चूसे, इससे मुंह से दुर्गंध आने की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर टेन, दांत दर्द में जायफल के फायदे। दोस्तों, जायफल के तेल में भिगोई हुई रुई के फाहे को दांतों में रखे, आपको दांत में दबाकर रखना है, इससे दांत के दर्द से आराम मिलता है। नंबर ट्वेल्व, माइग्रेन में जायफल के उपयोग। दोस्तों, जायफल के छिलके को वनफसा के तेल में पीस ले, इसे एक दो बूंद नाक में डालने से आधा सीसी के दर्द में आराम मिलता है, यानी कि माइग्रेन के दर्द में आपको आराम मिलता है। नंबर थर्टीन, सिर दर्द में जायफल के फायदे। दोस्तों, जायफल का उपयोग सिर दर्द में भी बहुत ही लाभदायक होता है। जायफल को पानी में घिसकर सिर पर लगाए, इससे सिर दर्द ठीक होता है। नंबर फोर्टीन, कान के रोग में जायफल के फायदे। दोस्तों, जायफल को पीसकर कान के पीछे लेप करने से कान का दर्द और सूजन ठीक होता है। जायफल को तेल में उबालकर छान ले, इसे एक दो बूंद की मात्रा में कान में डालने से कान की बीमारी ठीक हो जाती है। नंबर सिक्सटीन, खांसी में जायफल के गुण। दोस्तों, खांसी का इलाज करने के लिए 500 मिलीग्राम जातिफलादि चूर्ण में मधु मिलाकर सेवन करें, यानी कि जायफल में मधु मिलाकर सेवन करें। इससे खांसी, सांस का फूलना, भूख ना लगना, टीबी की बीमारी और वात कफ विकार के कारण होने वाली सर्दी जुकाम में फायदा होता है। नंबर सेवनटीन, अधिक प्यास लगने की परेशानी में जायफल के उपयोग। दोस्तों, जायफल को रात भर ठंडे पानी में डुबोकर रखें। सुबह पाँच से दस मिली मात्रा में इस पानी को पीने से अत्यधिक प्यास लगने की समस्या ठीक होती है। नंबर एटीन, भूख बढ़ाने के लिए जायफल का प्रयोग। जी हाँ दोस्तों, बराबर बराबर भाग में कंकोल, देवदारू, दालचीनी, सेंधा नमक, बेल, मरीच, जायफल, जीरक, द्वय और जावित्री ले, इनका बारीक चूर्ण कर ले। इसमें इसमें मातुलुंग नींबू का रस मिलाकर 250 मिलीग्राम की गोलियाँ बना ले। इसका सेवन करने से अरुचि और दस्त की परेशानी ठीक होती है। जायफल को पानी में घिसकर पिलाने से जी मिचलना ठीक हो जाता है। नंबर ट्वेंटी, पाचन तंत्र विकार में जायफल के लाभ। 200-500 मिलीग्राम जायफल के चूर्ण को शहद के साथ मिलाकर सेवन करने से जठराग्नि प्रदीप्त होती है। बराबर बराबर भाग में जायफल, जौ, नागरमोथा और बेल के चूर्ण को छाछ के साथ सेवन करने से जठराग्नि प्रदीप्त होती है और ग्रहणी रोग में लाभ होता है। नंबर ट्वेंटी वन, पेट के रोग में जायफल के औषधीय गुण से फायदे। दोस्तों, पेट की बीमारी में एक या दो जाति फलादि यानी कि जायफल वटी का सुबह और शाम सेवन करें, इससे पेट की बीमारी में भी लाभ होता है। पेट दर्द की परेशानी में एक दो बूंद जायफल तेल को बताशे में डालकर खिलाए, इससे पेट दर्द से आराम मिलता है। नंबर ट्वेंटी टू, दस्त पर रोक लगाने के लिए जायफल का इस्तेमाल। बराबर बराबर भाग में जायफल और सौंठ ले, इसे जल में घिसकर सेवन करने से दस्त ठीक हो जाता है। इस दौरान स्वस्थ भोजन करना जरूरी है। दस्त पर रोक लगाने के लिए जायफल को घिसकर नाभि में लेप करें, इससे दस्त की गंभीर बीमारी भी तुरंत ठीक हो जाती है। दस्त को ठीक करने के लिए जायफल, लौंग, सफ़ेद जीरा और सुहागा के एक ग्राम चूर्ण में मधु और मिश्री मिलाकर सेवन करें, इससे दस्त की गंभीर बीमारी ठीक हो जाती है। इसी तरह एक से दो जाति फलादि वटी को सुबह और शाम छाछ के साथ सेवन करने से सभी तरह के दस्त ठीक हो जाते हैं। 500 मिलीग्राम जायफल चूर्ण में शहद मिलाकर खाने से पेट की गैस और दस्त की समस्या में आराम मिलता है। उल्टी और दस्त की बीमारी में 500 मिलीग्राम जायफल के चूर्ण में घी और खांड मिलाकर चाटें, इससे लाभ होता है। लक नंबर 23, लकवा में जायफल के औषधीय गुणों से फायदे। लकवे की बीमारी में जायफल का फायदा लिया जा सकता है। जायफल को मुंह में रखकर चूसने से लकवा रोग में लाभ होता है। दोस्तों, जायफल या जावित्री तेल को सरसों के तेल में मिलाकर जोड़ों के दर्द वाले स्थान पर लगाए, इससे जकड़न, मोच, गठिया, लकवा में लाभ होता है। दोस्तों, जायफल के फायदे जानने के साथ साथ इसके साइड इफ़ेक्ट या इससे होने वाले नुकसान के बारे में जानना भी उतना ही ज़रूरी है। तो आइए उसके बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों, ayurveda के अनुसार जायफल के ये नुकसान भी हो सकते हैं। नंबर वन, इसकी पाँच ग्राम या उससे अधिक मात्रा का प्रयोग करने पर हिचकी, बहुत अधिक प्यास लगना, पेट दर्द, मानसिक विकार, व्याकुलता, बेहोशी, द्विरूपता, लीवर से जुड़ी परेशानी हो सकती है।
नंबर टू, जायफल के बीज का चूर्ण अत्यधिक कामोत्तेजक होता है और अधिक मात्रा में इसका प्रयोग नुकसान कर सकता है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको जायफल के ज़बरदस्त फ़ायदों और उसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए तथा अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे अवश्य शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिए, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.